कोरोना के तीसरी लहर के बाद बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बार फिर से शुरू किया समाज सुधार यात्रा। समाज सुधार यात्रा को संबोधित करते हुए नीतीश कुमार ने बिहार के लोगों से किया खास अपील। और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हो सकते हैं विपक्षी दलों का राष्ट्रपति के उम्मीदवार, प्रशांत किशोर कर रहे हैं फील्डिंग। नया बिल्डिंग बायोलॉज बायोलॉज मंजूर, लालू प्रसाद यादव को पाँच साल की सजा, साठ लाख का जुर्माना और कृषि रोड मैप की अवधि एक साल और बढ़ाई गई। खनन उपनिदेशक के ठिकानों पर छापे, पत्नी के नाम पर छह भूखंड। एस सिद्धार्थ मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव बनाए गए हैं और बिहार कैबिनेट में 18 एजेंडों पर लगी मुहर। मधुबनी के जगदीश मंडल को मैथिली का साहित्य आकार अकादमी और इधर पंचायत सरकार भवन 2021 तक बनने थे 3200 बने सिर्फ 1450, यानी कि बन बनने थे 3200 और बने मात्र एक हज़ार पचास, एक हज़ार चार सौ पचास। सूबे में बिजली खपत से दोगुना खर्च खरीद में हो रहा है। और इधर आवास योजना के लाभ से वंचित लोगों को जल्द दे, जो भी वंचित लोग हैं जल्द आवास देने का आदेश बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किया है। और कैबिनेट की बैठक में 3530 प्लस टू स्कूलों और भवन के निर्माण जल्द होगा, लगी मुहर। शराबबंदी के विशेष कोर्ट को संसाधन मुहैया कराए सरकार। 24 और 25 को आंशिक बारिश के आसार। गणेश कुमार बने आईजी मुख्यालय। जमीन के दस्तावेज में भूल सुधार करने में आई तेजी। और इधर बिहार में बेहतर तरीके से जातीय जनगणना होगी, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का यह आदेश। डिजिटल यूनिवर्सिटी से दूर होगी सीटों की कमी, पीएम मोदी का यह आया है बयान। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सुनील बॉबी और इस समय आप देख रहे हैं खास कार्यक्रम बिहार समाचार। बिहार समाचार में तमाम व्यूअर्स को स्वागत है। बिहार समाचार में हम खबरें लेते हैं अखबारों के पन्नों से, अखबारों में क्या छपा है और क्या है आपके लिए काम की खबरें। तमाम खबरों को बताने से पहले आपसे आग्रह है कि हमारे इस वीडियो को अगर हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कर लें और अगर यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपका लाइक करना ही हमें मोटिवेट करता है, उत्साहित करता है और आपके लिए प्रतिदिन वीडियो लेकर आने के लिए हम प्रेरित होते हैं। तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए खबरों के सिलसिला शुरू करने से पहले मैंने कल आपसे एक प्रश्न किया था कि देश के वित्त मंत्री का क्या नाम है, तो आप तमाम व्यूअर्सों ने काफ़ी संख्या में लोगों ने सही जवाब हमारे विभिन्न चैनलों पर दिया है। तो उनमें से कुछ का नाम मैं लेना चाहूँगा। ऐसे वित्त मंत्री का नाम निर्मला सीतारमन आपने भी बताया और सही भी है। एमडी कशीफ, डोमी कुमार, आशीष कुमार रोहतास साजनपुर, राम राम कुमार दिवांग दीवाना ऑफिशियल, अमोद दास अमन और एमडी अमजद अली, अनूप गौड़, संतोष कुमार, आशीष रंजन और अभय यादव, तमाम लोगों ने कमेंट कर बताया है। तो चलिए अब अगले आपके लिए अगला सवाल, जो आप सवाल का जवाब दीजिएगा, आपका नाम भी हम अगले वीडियो में लेंगे, जो जो लोग सही जवाब देंगे। और आगे का मेरा मकसद है कि जवाब कमेंट करने वाले लोगों को हम गिफ्ट भी दें, यानी कि उसमें से विनर जो होंगे उनको हम गिफ्ट है उनके घर तक कुरियर के माध्यम से भेजने का भी काम करेंगे। तो आज का सवाल है, बिहार के शिक्षा मंत्री का क्या नाम है? सवाल को ज़रा ध्यान से सुनिएगा। बिहार के शिक्षा मंत्री का नाम क्या है, यानी जो अभी फ़िलहाल में वर्तमान में शिक्षा मंत्री हैं उनका नाम क्या है। चलिए, बिहार में एक बार फिर से उथल पुथल मच गई है, खबरों के सिलसिला आप शुरू कर देते हैं और बिहार के उन तमाम उथल पुथल जो खबरें हैं, राजनीतिक अब दाव पेच शुरू हो गया है। एक तरफ जहां झारखंड में पंचायत चुनाव को लेकर सरगर्मी तेज होने लगी है, वहीं बिहार में भी अब राजनीतिक दाव पेच शुरू हो गया है। आपको बता दें कि कोरोना के तीसरी लहर के बाद बिहार के मुख्यमंत्री का समाज सुधार यात्रा शुरू हुआ। मुख्यमंत्री ने लोगों से सभा में अपील भी किया है, शराबबंदी को लेकर उत्साहित भी किया है कि आप समाज के विकास में सहयोग दें। और इधर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विपक्षी दलों के राष्ट्रपति उम्मीदवार हो सकते हैं। प्रशांत किशोर कर रहे हैं इसका फील्डिंग। आपको बता दें, यह खबर अचानक निकल कर आई, जहां बिहार के लोग मुस्कुराने लगे हैं, वहीं कई तरह के अटकलें भी आने लगे हैं। विपक्षी दलों का यह भी मानना है कि जहां लोग कहा करते थे उनके दल के, यानी कि नीतीश कुमार के दल के लोग कि पीएम मटेरियल हैं, तो पीएम मटेरियल के बाद राष्ट्रपति का नाम आ रहा है। बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के दिल्ली के दौरे के दौरान पॉलिटिकल यानी राजनीतिक कार प्रशांत कुमार प्रशांत किशोर से मुलाकात के बाद राष्ट्रपति चुनाव को लेकर नई चर्चा शुरू हो गई है। कहा जा रहा है कि प्रशांत किशोर देश की प्रमुख विपक्षी पार्टियों के साथ लेकर राष्ट्रपति चुनाव की तैयारियों में जुट गए हैं। सूत्रों से मिली हवाले से खबर आ रही है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को विपक्षी दल मिलकर राष्ट्रपति उम्मीदवार बनाने की सोच रहे हैं। माना जा रहा है कि प्रशांत किशोर ने इसी संदर्भ में बात करने के लिए नीतीश कुमार से नई दिल्ली में मुलाकात की है। इस मुलाकात पर नीतीश कुमार से जब पूछा गया तो उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा था कि प्रशांत किशोर से उनका पुराना रिश्ता है। कहा जाए कहाँ से आया नीतीश को राष्ट्रपति बनने का आइडिया, यह भी हम बता दें। हाल ही में तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव और प्रशांत किशोर की हैदराबाद में मुलाकात हुई थी। इस मुलाकात के दौरान ही राष्ट्रपति चुनाव को लेकर चर्चा हुई थी। कहा जा रहा है कि इस दौरान तय हुआ कि राष्ट्रपति चुनाव को लेकर सभी विपक्षी पार्टियों को मंच पर लाया जाए, साथ ही किसी ऐसे चेहरे को इस पद के लिए आगे किया जाए जो सबके लिए स्वीकार हो। कहा जा रहा है कि इसी चर्चा के दौरान प्रशांत किशोर ने बिहार के सीएम नीतीश कुमार को राष्ट्रपति उम्मीदवार बनाए जाने का आइडिया दिया, जिस पर केसीआर तैयार हो गए। सूत्रों के हवाले से यह भी कहा जा रहा है कि दिल्ली में नीतीश कुमार से मुलाकात से पहले प्रशांत किशोर पटना में भी गुपचुप तरीके से बिहार के सीएम से डिनर पर राष्ट्रपति चुनाव को लेकर लंबी चर्चा कर चुके हैं। खैर जो भी हो, लेकिन अभी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से कोई भी अभी बयान इसको लेकर नहीं आ पाया है। अब देखना यह होगा कि क्या सही और क्या गलत है। लेकिन एक बार फिर से राजनीतिक, बिहार की राजनीति में भूचाल आ गया है, यानी कि बिहार की राजनीति एक बार फिर से तेज हो गई है। अब बात कर लें बिहार के कुछ खबरों पर, तो बिहार में 24 और 25 को आंशिक बारिश के आसार बताए जा रहे हैं। पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव है पूरे प्रदेश में अगले दो दिनों तक न्यूनतम तापमान चढ़ेगा। कुछ जगहों पर मेघ गर्जन व बिजली चमकने की भी चेतावनी दी गई है। 24 घंटे में पटना, गया और पूर्णिया में अधिकतम तापमान में आंशिक बढ़ोतरी भी देखी गई है, यानी कि 24 और 25 को आंशिक बारिश का आसार जताया जा रहा है मौसम विभाग के द्वारा। मौसम का मिजाज भी बदलेगा। और इधर बात कर लेते हैं बिजली पर। इन दिनों बिजली के संबंध में काफ़ी कुछ चर्चाएं चल रही है। बिजली खरीद की दर में पचहत्तर फीसदी की हो गई है वृद्धि। सूबे में बिजली खपत से दोगुना खर्च खरीद में हो रहा है, बोझ बढ़ा है। चार साल पहले दस हजार करोड़ की खरीद होती थी, अब इसकी लागत बढ़कर सत्रह हजार पाँच सौ करोड़ के पार कर गया है। सैंतालीस प्रतिशत की बिजली खपत में वृद्धि बीते चार साल में हुआ है। आपको लगातार यह बढ़ते जा रहा है और बाढ़ और नबीनगर की बिजली ज़्यादा महंगी होगी। बिहार के बिहार को एनटीपीसी से बिजली मिलती है। इसे कहलगांव और फरक्का की बिजली खरीद की दर तीन रुपये प्रति यूनिट तो बाढ़ और नबीनगर की दर पाँच रुपये प्रति यूनिट से अधिक है। तो इस तरह से बिहार में बिजली खपत के साथ साथ खरीद में भी काफ़ी पैसे लग रहे हैं।
और इधर बिहार के पंचायत प्रतिनिधियों के लिए एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। सरकार की एक योजना थी कि हर पंचायत में सरकार पंचायत भवन बने, योजना स्वीकृत भी हुई, लेकिन किसकी लापरवाही कहें, जमीन का कहीं टोटा, कहीं लापरवाही, कई कारणों से बिहार के कई पंचायतों में पंचायत बिहार सरकार पंचायत भवन यानी सरकार पंचायत भवन जो बड़ा होता है वह नहीं बन पाया। पंचायत सरकार भवन 2021 तक बनने थे 3200 यानी 3200, लेकिन मात्र बने हैं 1450। दो सौ बावन पंचायत, दो सौ बावन पंचायत सरकार भवनों के लिए जमीन नहीं है। 827 भवन का निर्माण कार्य चल रहा है। पंचायती राज विभाग ने जिलों को जल्द जमीन चिन्हित कर निर्माण शुरू कराने को कहा है। भवन का निर्माण मुखिया कराएगा। ये आप कन्फर्म सुन लीजिए कि भवन का निर्माण मुखिया जी कराएंगे। आपको बता दें कि सरकारी जमीन पर बनने हैं भवन, जहां पर सरकारी जमीन है वहीं पर यह पंचायत सरकार भवन बनेंगे। पंचायत सरकार भवन सरकारी अथवा दान में मिली जमीन पर बनाए जाने हैं। निर्माण शुरू कराने के लिए कुल लागत के पाँच फीसदी राशि ग्राम पंचायतों को दी जाती है। निर्माण कार्य शुरू होने के बाद चरणवार राशि भुगतान ग्राम पंचायतों को द्वारा किया जाता है। वर्ष 2012-13 में मिली पहले चरण की स्वीकृति राज्य सरकार चरणवार राशि का भुगतान करेगी। यानी कि इसकी विशेष खबर हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे, यानी कि वार्ड सदस्य की इसमें क्या भूमिका होगी और मुखिया जी की क्या भूमिका होगी। इधर आवास योजना के लाभ से वंचित लोगों को जल्द राशि देने का निर्देश बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिया है। जनता के दरबार में, जनता दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम में 125 फरियादी इस मामले को लेकर पहुंचे थे। आवश्यकता होने पर नियम में संशोधन करने के भी निर्देश दिए हैं। और इधर कैबिनेट के लिए 3530 प्लस टू स्कूलों के भवन निर्माण जल्द कराने का मुहर लगा है। और इस शराबबंदी के विशेष कोर्ट को संसाधन मुहैया कराए सरकार। और गणेश कुमार बने आईजी मुख्यालय। जमीन के दस्तावेज में भूल सुधार कराने में आई तेजी, राज्य में मिले आवेदनों में पचासी प्रतिशत का निष्पादन। पटना सहित चार जिलों की स्थिति अब तक नहीं सुधरी है। और इधर कुछ और खबरें जो है आपको फटाफट अंदाज में बता दें। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद को पाँच साल की सजा, साठ लाख का जुर्माना। डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ की अवैध निकासी के मामले में आया है फैसला, चारा घोटाला। नया बिल्डिंग बायलॉज मंजूर, कैबिनेट के फैसले हुए हैं। राज्य में बहुमंजिली इमारतों के निर्माण के लिए नए बिल्डिंग बायलॉज में स्पष्ट प्रावधान। ऊंची इमारत बनने से कम क्षेत्रफल में बढ़ती शहरी आबादी की आवास की जरूरतें होगी पूरी। अठारह प्रस्तावों पर कैबिनेट में मंजूरी मिली है, यानी मुहर लगी है। सेना के सेवानिवृत्ति एक हज़ार दो सौ पचपन चालक बहाल किए जाएंगे।
कृषि रोड मैप की अवधि एक साल और बढ़ा दी गई है। खान उप निदेशक के ठिकानों पर छापे, पत्नी के नाम है छह भूखंड। कलंक के खिलाफ अभियान जारी है। ईओयू ने 17 फरवरी को दर्ज की थी प्राथमिकी। और एस सिद्धार्थ मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव बनाए गए हैं। मधुबनी के जगदीशपुर मंडल को मैथिली का साहित्य अकादमी दिया गया है। और इधर कुछ जो खबरें जो हैं आपको फटाफट अंदाज में बता देते हैं। बिहार पीएम मोदी का एक बड़ा बयान आया है कि डिजिटल यूनिवर्सिटी से दूर होगी सीटों की अब कमी, विद्यार्थियों की चिंता करने की अब जरूरत नहीं है। बोर्ड परीक्षाएं ऑफलाइन होगी या नहीं, सुप्रीम कोर्ट करेगा इसका फैसला। और बिहार के मुख्यमंत्री का एक और बड़ा बयान आया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि बजट सत्र के बाद सर्वदलीय बैठक होगी। बिहार में बेहतर तरीके से जातीय जनगणना को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री ने कहा कि बहुत अच्छे ढंग से बिहार में जातीय जनगणना होगी, हम लोग इसके लिए तैयार बैठे हुए हैं। अंदरूनी तैयारी चल रही है ताकि किसी तरह की कोई गलतफहमी न रहे। हमने लालू पर केस नहीं किया। बिहार के मुख्यमंत्री ने लालू जी के सजा पर कहा है कि हमने किसी प्रकार का कोई सजा नहीं, केस नहीं किया है। केस करने वाले आज उनके ही साथ हैं, उनसे पूछे कि ये सब कैसे हुआ। भोजपुरी यूपी और झारखंड में भी बोली जाने वाली भाषा है, यानी भोजपुरी जो है यूपी और झारखंड में भी बोली जाने वाली भाषा है। इस पर भी मुख्यमंत्री का बड़ा बयान आया है, जहां झारखंड में इस भाषा को अलग थलग करने की कोशिश किया गया है। तो यह थी आज की प्रमुख खबरें जो आपको जानना जरूरी था। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।